नमस्कार दोस्तों, wealth sky के न्यू इंटरेस्टिंग एक्साइटिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और बात करेंगे इस वीडियो में हम Nifty and bank Nifty option chain के बारे में, उसको समझने की कोशिश करेंगे, अंडरस्टैंड करेंगे। यहाँ पे मार्केट में जो गिरावट देखने को मिल रही है पिछले तीन दिन से, तो इस गिरावट पे हमें अब यहाँ पे क्या करना चाहिए, क्या मार्केट यहाँ से और गिर सकता है या फिर मार्केट यहाँ से बाउंस बैक दिखाएगा, इस चीज़ को हम समझने की कोशिश करेंगे। तो जल्दी से चलते हैं ऑप्शन चेन डाटा पे, देखते हैं और समझते हैं। दोस्तों मैं आ गया हूँ एनएसई की वेबसाइट पे, जहाँ पे हम Nifty and bank Nifty option chain data समझने की कोशिश कर रहे हैं। तो सबसे पहले देखो, आज की हम क्लोजिंग की बात करें तो चौदह हज़ार नौ सौ दस पे nifty क्लोज हुआ है। कह सकते हैं कि चौदह हज़ार नौ सौ को इसने होल्ड करने की कोशिश करी है, बट Bank Nifty ने पैंतीस हज़ार को ब्रेक कर दिया है और चौंतीस हज़ार आठ सौ पे क्लोज हुआ है। तो कल क्या हमें एक गिरावट देखने को मिलेगी या फिर हमें आज की तरह एक कंसोलिडेशन देखने को मिलेगा, इस चीज़ को हम समझने की कोशिश कर रहे हैं। तो सबसे पहले देखो चार्ट को देखते हैं, समझते हैं। देखो nifty के लिए ये हमने कल ये इंपॉर्टेंट लेवल मार्क किए थे, इसी चैनल के अंदर nifty कामकाज कर रहा है। अगर हम देखें कि यहाँ पे देखो nifty के केस में अगर हम बात करें यहाँ पे क्लियरली, जो nifty की जो वीकनेस रहेगी वो चौदह हज़ार नौ सौ के नीचे ही रहेगी। चौदह हज़ार नौ सौ के ऊपर जब तक ट्रेड कर रहा है तब तक कोई दिक्कत की बात नहीं है, क्योंकि चौदह हज़ार नौ सौ को इसने मल्टीपल टाइम होल्ड किया है और ऐसा कोई हमारे पास ग्लोबल सिनेरियो या ऐसी कोई नेगेटिविटी नहीं है जिसके भरोसे हम यहाँ पे शॉर्ट कर लें एग्रेसिव होके और बैठ जाएं। क्योंकि होगा क्या कि यहाँ से थोड़ा सा भी कंसोलिडेट करके ये ऊपर की तरफ रिकवरी कभी भी दिखा देगा। तो यहाँ पे एग्रेसिव शॉर्ट करके बैठने का रिस्क है यहाँ पे, इसीलिए यहाँ पे मैंने कल भी आपको बोला था कि एक कंसोलिडेशन रहेगा, आपको इस जोन के अंदर आपको एक कंसोलिडेशन ही मिलेगा। तो हम ऊपर खुले, एंड में नीचे बंद हो गए। हाँ, अगर हम चौदह हज़ार नौ सौ के नीचे ट्रेड करते हैं और दोबारा नीचे की तरफ बढ़ते हैं तो फिर हम करीब करीब आपको इस लेवल, इस चैनल के अंदर ट्रेड करते हुए दिखाई दे सकते हैं कल के ट्रेडिंग सेशन में। लेकिन मुझे एक्सपेक्टेशन जो लग रही है वो यही है कि इसी चैनल के अंदर हम कल ट्रेड कर सकते हैं। अगर नीचे जाते हैं तो फिर एक वीक फर्दर वीकनेस का यहाँ पे माहौल बन सकता है। इस चीज़ को आप क्लियरली समझ लीजिए। अगर Bank Nifty की बात करें तो Bank Nifty स्टिल देखो यहाँ पे हमारी जो जोन था, हमने जो मार्क किया था कल, उसी जोन के अंदर ही इसने कामकाज किया। नीचे हम हमारा चौंतीस हज़ार सात सौ से लेके पैंतीस हज़ार पाँच सौ का जो जोन था उसी के बीच में कामकाज किया। अब देखो यहाँ पे एक चीज़ समझ लेना कि कल के ट्रेडिंग सेशन में अगर जैसे कि मान लो ये फ्लैट खुलता है या फिर गैप डाउन खुलता है तो ये हमारे पास ये एक सपोर्ट है जो Bank Nifty होल्ड कर सकता है चौंतीस पाँच सौ का, और यहाँ से एक रिवर्सल भी आ सकता है। इस चीज़ को आप क्लियरली ध्यान दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे एग्रेसिव सेलिंग इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि रिस्क है रिकवरी का। हम ऑलरेडी यहाँ से ऊपर से गिरे हैं, फिर हमने थोड़ी रिकवरी दिखाई है, अब हम फिर नीचे की तरफ जा रहे हैं। लेकिन हाँ, अगर हम इस लो को ब्रेक करके नीचे जाते हैं तो फिर चांसेस बहुत हाई रहेंगे कि हम पाँच सौ से छह सौ पॉइंट यानी चौंतीस हज़ार की तरफ बढ़ सकते हैं। तो कल इंपॉर्टेंट यही रहेगा कि मार्केट कहाँ खुलता है। अगर यहाँ से मार्केट को गिरना है तो या तो मार्केट पचास साठ पॉइंट ऊपर खुलेगा या फिर फ्लैट खुलेगा।
पचास साठ पॉइंट ऊपर खुलना या फ्लैट खुलना ही मार्केट का इंडिकेशन होगा कि यहाँ पे ये फर्दर गिर सकता है। इंपॉर्टेंट लेवल आज का लो है, आज के लो के नीचे ट्रेड करेगा तो फिर आपको ये जो गिरावट है 300 पॉइंट की एक्स्ट्रा आपको देखने को मिल सकती है, यानी इस लो को ये टेस्ट कर सकता है। इस चीज़ को आप क्लियरली यहाँ पे समझ लीजिए। अगर ये आज के लो को होल्ड कर देता है तो फिर ये दोबारा से रिकवर हो जाएगा और करीब करीब पैंतीस हज़ार तीन सौ या चार सौ की जोन तक जा सकता है। तो इस लो पे सब कुछ डिपेंड करता है जो आज का बना चौंतीस हज़ार सात सौ पचास का। आज का जो लो है अगर ये होल्ड कर जाता है, इसके नीचे नहीं जाता है, तो फिर आपको एक रिकवरी देखने को मिल सकती है। कहाँ तक की? पैंतीस हज़ार दो सौ पचास तक की। इस चीज़ को आप क्लियरली यहाँ पे समझ लीजिए। अगर ऑप्शन चेन में समझने की कोशिश करें तो nifty के, तो देखो पंद्रह हज़ार का लेवल यहाँ पे nifty ने निकालने की कोशिश करी थी बट होल्ड नहीं कर पाया। तो पंद्रह हज़ार की जो पुट है यहाँ पे आपको दिख रहा है कितना ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है, पच्चीस हज़ार एक सौ तैंतीस का। और कॉल साइड पे आपको दिख रहा है कितना है, करीब करीब यहाँ पे बयालीस हज़ार तीन सौ सत्ताईस का। ठीक है, अगर हम इसके नीचे जाते हैं तो चौदह हज़ार नौ सौ की कॉल पे देखो नीचे की साइड पे क्या है, जो कॉल राइटर्स हैं वो अब हट गए हैं, दिख रहा है आपको। देखो ओपन इंटरेस्ट घटता हुआ दिखाई यहाँ पे दे रहा है। वहीं अगर हम चौदह हज़ार नौ सौ के बात करते हैं तो यहाँ पे क्या है, कितना वन फाइव फाइव एट एट का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है और चौदह हज़ार नौ सौ की पुट पे आपको कितना दिख रहा है, उन्नीस हज़ार का। चौदह आठ सौ पे आपको क्लियरली दिख रहा है बीस हज़ार चार सौ तिरानवे का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है और चौदह हज़ार आठ सौ की पुट कॉल पे कितना है, फाइव फोर फाइव एट का। इट्स मीन कि मार्केट में फिगर वाइज देखें तो चार्ट वाइज देखें हम गिरे तो हैं, लेकिन ओपन इंटरेस्ट कोई ज़्यादा नहीं बढ़ा है अगर देखा जाए तो कॉल साइड पे। इवन चौदह नौ सौ की जो पुट है वहाँ पे अभी भी कॉल से ज़्यादा पुट राइटिंग हो रही है। इट्स मीन यहाँ पे मार्केट नीचे सपोर्ट ले लेगा, ज़्यादा आप एग्रेसिवली सेल नहीं कर सकते हैं। इवन अगर मैं एक्सपेक्ट करूँ, अगर मैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू पे देखूँ तो अगर मुझे कल nifty चौदह हज़ार आठ सौ के आसपास मिलता है तो मैं यहाँ से ख़रीदने की कोशिश करूँगा, ना कि सेल करने की कोशिश करूँगा। ये मेरा जो लो है, इस लो के आसपास यहाँ पे nifty अगर मिल जाता है तो मैं यहाँ पे ख़रीदने की कोशिश करूँगा। अगर कोई शार्प गिरावट आ जाती है मॉर्निंग में, मान लीजिए आधे घंटे में तेज़ी से मार्केट जैसे यहाँ पे गिरा था, अगर ऐसे यहाँ पे तेज़ी से गिर जाता है और फिर थोड़ा बहुत होल्ड करता है तो मैं यहाँ पे एक ऊपर की तरफ तेज़ी करने की कोशिश करूँगा रिकवरी के लिए। यहाँ पे क्लियरली ओपन इंटरेस्ट भी बता रहा है कि हम एग्रेसिव सेल नीचे की तरफ नहीं कर सकते हैं। सेम चीज़ मैंने आपको Bank Nifty में बताई है कि अगर ये जो लो अगर ब्रेक होता है और इस लो को होल्ड करता है तो मैं एक रिकवरी के लिए प्ले कर सकता हूँ, क्योंकि हम तीन दिन से गिर रहे हैं कंटिन्यूसली। अगर देखा जाए तो जाहिर सी बात है, अब देखो तीन दिन से हम गिर रहे हैं तो there will be the chances कि कल हमें एक ग्रीन कैंडल ऊपर की तरफ मिल सकती है, क्योंकि परसों एक्सपायरी है। अभी तीन दिन से जो गिरे हैं इसमें पुट के प्रीमियम बहुत तेज़ी से जंप किए होंगे, जाहिर सी बात है। तो पुट राइटर्स यहाँ पे कल एक्टिव होने के चांसेस बनते हैं अगर ग्लोबल मार्केट्स पॉजिटिव रहते हैं उनका। हालांकि देखा जाए तो ग्लोबल मार्केट पॉजिटिव ही है, इसीलिए हमने यहाँ पे एक कंसोलिडेशन का ट्रेडिंग सेशन देखने को मिला आज के दिन में।
कल हो सकता है कि एक रिकवरी देखने को मिले और अगर गिरावट देखने को मिलती है तो फिर हम उसका एडवांटेज लेने की कोशिश करेंगे। इस चीज़ को समझने की कोशिश हम कल देखेंगे। कल का इंपॉर्टेंट लेवल है आपका चौंतीस हज़ार सात सौ पचास Bank Nifty का। अगर ये ब्रेक होता है तो हम दोबारा से इस लो को टेस्ट कर सकते हैं जो हमने परसों के ट्रेडिंग सेशन में बनाया था, जो कि करीब चौंतीस हज़ार चार सौ छत्तीस का है। यानी इसके नीचे गए तो हम इसको टेस्ट कर सकते हैं। सेम चीज़ nifty बैंक, अगर हम चौदह हज़ार नौ सौ के नीचे ट्रेड करते हैं तो हम चौदह हज़ार सात सौ पचास के आसपास तक गिर सकते हैं। लेकिन चौदह हज़ार सात सौ पचास के नीचे मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा कि हम गिरेंगे, बट मार्केट है, मार्केट अनसर्टेन होता है, कुछ भी हो सकता है। लेकिन फ़िलहाल ओपन इंटरेस्ट में ये क्लियरली दिख रहा है कि चौदह आठ सौ एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा। तो मैं यहाँ पे अगर चौदह आठ सौ सात सौ पचास के बीच में मिलता है nifty तो मैं एक बार ख़रीदने की कोशिश यहाँ पे करूँगा। इस चीज़ को क्लियरली समझ लीजिए। अगर हम डाउ फ्यूचर की बात करें तो देखो अभी करेंटली एक बार रिफ़्रेश कर देते हैं, ठीक है। देखो करेंटली अगर हम बात करें तो nifty पंद्रह हज़ार पे, एस जी एक्स nifty पंद्रह हज़ार पे ट्रेड कर रहा है। यूएस फ्यूचर फ्लैट्स हैं, नैस्डैक हरे निशान में काम कर रहा है, सिक्सटी सेवन पॉइंट ऊपर कामकाज कर रहा है। तो कहीं ना कहीं यूएस में और यूरोपियन मार्केट भी सारे हरे निशान में काम कर रहे हैं। तो यहाँ पे कल मैं एक बाउंस बैक के लिए प्ले करने की कोशिश करूँगा, क्योंकि तीन दिन हम गिर चुके हैं, कल एक बाउंस बैक आ सकता है, तो बाउंस बैक के लिए प्ले करने की कोशिश यहाँ पे हम कर सकते हैं। तो इस चीज़ को आप क्लियरली यहाँ पे पॉइंट आउट ज़रूर रखिएगा। ज़्यादा एग्रेसिव सेल करने की कोशिश मत करिएगा, आप फंस सकते हो। इसीलिए मैंने कल भी आपको बोला था कि एक रेंज में कामकाज, एक कंसोलिडेशन का ट्रेडिंग सेशन रह सकता है। तो आप देखो सिर्फ डेढ़ सौ पॉइंट के अंदर ही nifty ने कामकाज किया। Bank Nifty ने थोड़ी सी कह सकते हैं वीकनेस दिखाई है, ऊपर हम खुले फिर नीचे आ गए, लेकिन ये भी एक कंसोलिडेशन का ही ट्रेडिंग सेशन रहा। अगर आप क्लियरली गौर से देखेंगे यहाँ पे थोड़ा सा जो वीकनेस था वो H D F C bank और कोटक महिंद्रा बैंक की वजह से रहा यहाँ पे। तो देखते हैं कल का ट्रेडिंग सेशन कैसा रह सकता है। परसों एक्सपायरी है, यहाँ पे कल मैं एक रिकवरी की उम्मीद कर रहा हूँ। तो आई होप दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों।